डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग organism एंड population जो चैप्टर है ट्वेल्थ का, एनसीईआरटी से ये चैप्टर नंबर थर्टीन होगा, इसके एक्सरसाइज को सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन पढ़िए आप। How is diapause different from hibernation? Hibernation से डाइपॉज अलग कैसे होता है, दोनों में डिफरेंस क्या है, अंतर क्या है, ये आपको बताना है। तो सबसे पहले तो आपको याद करना है ये अपने नोट्स में कि कहाँ आपने हाइबरनेशन और डाइपॉज को पढ़ा था। आप याद करिए, आपको एक चैप्टर, आपको एक वीडियो लेक्चर दिया है जिसमें टॉपिक था रिस्पॉन्सेस टू एबायोटिक फैक्टर्स, जिसमें हम लोग याद करिए अगर तो रेगुलेट, कन्फर्म, उसके बाद से माइग्रेट, सस्पेंड, ये सारा टॉपिक हम लोग कवर किए थे। उसमें जो सस्पेंड वाला जो टॉपिक था या पॉइंट था, उसी में वर्ड्स आए थे हाइबरनेशन, एस्टिवेशन, डाइपॉज, ये सब। नहीं, हाइबरनेशन हम लोग किसको बोले थे याद करिए, तो हाइबरनेशन बोला था विंटर स्लीप को। नहीं, बोला था कि जब भी शीत निष्क्रियता, हिंदी में बोलते हैं इसको शीत निष्क्रियता, जब कभी भी ठंडी से जुड़े हुए समस्याओं, विंटर या कोल्ड रिलेटेड प्रॉब्लम से बचने के लिए organism अपने मेटाबॉलिक एक्टिविटी को स्लो करते हैं, मतलब अपने जैविक क्रिया को या उपापचयी क्रिया को धीमा करते हैं, तब हम लोग उस प्रोसेस को हाइबरनेशन कहते हैं। याद करो किसको बोला, जब कोल्ड रिलेटेड प्रॉब्लम से, ठंडी से बचाव के लिए जब organism छुपते हैं या अपने जैविक क्रिया को, अपने मेटाबॉलिक प्रोसेस को स्लो करते हैं, तो प्रोसेस को हाइबरनेशन कहते हैं। इतना क्लियर हुआ। इसी के साथ एक और कॉन्सेप्ट किए थे हम लोग, एस्टिवेशन। इसका ठीक उल्टा था हाइबरनेशन का, इसको अंग्रेजी में एस्टिवेशन कह रहे हैं, तो हिंदी इसका होता है ग्रीष्म निष्क्रियता। इसमें क्या था कि हीट रिलेटेड, गर्मी से संबंधित जो प्रॉब्लम्स या समस्याएं हैं उनसे बचने के लिए जब organism स्लीप मोड में चले जाते हैं तो प्रोसेस को हम लोग एस्टिवेशन कहते हैं। नहीं, अभी तो इसका एग्जाम्पल आपको मिल जाएगा, अगर आप गांव में हैं तो आप देख सकते हैं कि अभी रेनी सीजन स्टार्ट हो गया है, तो इसमें जो स्नेल्स हैं, स्नेल्स जो होते हैं घोंघे, जो स्नेल्स हैं, ये क्या हो रहे हैं, बाहर आ रहे हैं। तो जब हीट था, जब गर्मी थी, तो यही क्या थे, ये मिट्टी में, ये सॉइल में छिपे हुए थे। अब थोड़ा फेवरेबल कंडीशन आया है तो ये क्या हो रहा है, रेन वाटर के साथ बाहर आ रहे हैं।
चलिए, हम लोगों को कंपेयर करना है हाइबरनेशन और एस्टिवेशन को नहीं है तो हम लोग समझ रहे थे। हम लोगों को जो तुलना करनी है वह करनी है हाइबरनेशन और डाइपॉज में। तो डाइपॉज के बारे में आपको बताया था कि यह भी क्या है, यह भी एक तरह का organism का या जीवों का अपने मेटाबॉलिक प्रोसेस को सस्पेंड करने का या स्लो करने का प्रोसेस है या तरीका है। नहीं, इसमें क्या होता है तो आपको बताया था कि जो जू प्लैंकटॉन्स होते हैं, खास करके जू प्लैंकटॉन्स, वो अपने मेटाबॉलिक प्रोसेस को, अपने उपापचयी प्रक्रिया को एडवर्स कंडीशन में क्या करते हैं, स्लो कर देते हैं और इस प्रोसेस को हम लोग डाइपॉज कहने लगते हैं। जब जब एनिमल्स क्या करते हैं, एनिमल में कौन से थोड़े बड़े साइज के टेरेस्ट्रियल एनिमल नहीं, या फिर वो हो सकता है कि सॉइल में रहने वाले एनिमल हों, जब कभी विंटर रिलेटेड प्रॉब्लम से, ठंडी की समस्याओं से अपने आप को बचाने के लिए मेटाबॉलिक प्रोसेस को स्लो करते हैं तो प्रोसेस हुआ हाइबरनेशन। और यही वाटर में रहने वाले माइक्रोस्कोपिक, जल में रहने वाले जो सूक्ष्म जीव होते हैं, जब वह अपने मेटाबॉलिक प्रोसेस को विषम परिस्थितियों में, एडवर्स कंडीशन में स्लो करते हैं तो प्रोसेस को डाइपॉज कहा जाएगा। ये तीनों वर्ड आपको क्लियर हो जाने चाहिए, डाइपॉज, हाइबरनेशन और एस्टिवेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। Second question, if a marine fish is placed in a fresh water aquarium, will the fish be able to survive? Why और why not? कहता है मेराइन फिश मतलब जो समुंदर में, जो महासागर में, ओशन में, सी में जो रहने वाली फिश या मछली है, अगर उसको आप फ्रेश वाटर एक्वेरियम रखते हैं, साफ पानी जिसका आपको बताया था, जिसकी कि सैलिनिटी लेस देन फाइव होती है, पांच से कम होती है, अगर उसमें रखते हैं तो क्या होगा, वो फिश जिंदा रहेगी या नहीं रहेगी, रहेगी तो क्यों, नहीं रहेगी तो क्यों, ये आपको बताना है। तो इसको समझने के लिए थोड़ा सा आपको एलेवेंथ क्लास का कॉन्सेप्ट याद करना चाहिए। क्या है, आप याद करिए, जब आप वाटर रिलेशन पढ़ रहे थे तो वहां पे आपको सॉल्यूशन के थ्री टाइप्स, तीन टाइप बताया था सॉल्यूशन का। कौन कौन सा बताओ? एक बताया था हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, दूसरा बताया था हाइपोटोनिक सॉल्यूशन और तीसरा बताया था आइसोटोनिक सॉल्यूशन। जिनको याद आ रहा होगा उनसे ये क्वेश्चन आराम से सॉल्व भी हो जाएगा। हाइपरटोनिक सॉल्यूशन किसको बोलते हैं? यदि सेल के सेल के ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन से, अगर सेल के कंसंट्रेशन से अगर जो जो आपको जो बाहर का जो एक्सटर्नल जो सॉल्यूशन दिया है उसका कंसंट्रेशन या सांद्रण अधिक होगा तो वैसे सॉल्यूशन को आप हाइपरटोनिक कहेंगे। यदि अगर सेल के कंसंट्रेशन से, सेल में जो सॉल्यूशन है उसके कंसंट्रेशन से, साइटोप्लाज्म एक सॉल्यूशन ही है, उसके कंसंट्रेशन से अगर जो एक्सटर्नल सॉल्यूशन है उसका कंसंट्रेशन कम होगा तो वह हो गया हाइपोटोनिक सॉल्यूशन।
और अगर सेल के अंदर जो फ्लूइड है, जो द्रव है, उसका कंसंट्रेशन और जो बाहर का जो सॉल्यूशन है उसका कंसंट्रेशन बराबर हुआ तो हम लोग सॉल्यूशन को जो कहेंगे क्या, आइसोटोनिक सॉल्यूशन। अब क्वेश्चन है कि फिश कहाँ का है, तो मेराइन फिश है, नहीं तो आपको पता ही है कि ओशन या सी में साल्ट कंसंट्रेशन हाई होता है, मतलब कि जो फिश है वह हाइपरटोनिक, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में रहने के, के लिए अनुकूलित है या एडेप्टेड है। उस फिश को, उस, उस मछली को आप क्या करते हैं, फ्रेश वाटर में डालते हैं, मतलब आप हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में डालते हैं, नहीं। और तब आपसे पूछा जा रहा है कि भाई वो फिश सर्वाइव करेगी या नहीं करेगी, अगर करेगी तो क्यों करेगी और नहीं करेगी तो क्यों करेगी। जैसे ही आप फिश को हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में डालेंगे, याद करिए क्या होगा, यह फिश तो आई है हाइपोटोनिक सॉल्यूशन से, नहीं, इस फिश के बॉडी में अभी देखो यहाँ पे, यहाँ पे साल्ट कंसंट्रेशन हाई है और हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में साल्ट कंसंट्रेशन कम है, तो क्या हो जाएगा, वाटर जो है फिश के बॉडी में इंटर करना सॉल्यूशन से स्टार्ट कर देगा। बात समझ में आ रहा है? तो इससे क्या हो जाएगा, ये फिश सर्वाइव नहीं कर पाएगी, ये फिश जिंदा नहीं रह पाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Most living organisms can not survive at temperature above 45 degree C. कहता है कि अधिकांश organism जो होते हैं वह 45 डिग्री सेल्सियस, 45 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर के ऊपर सर्वाइव नहीं कर पाते, जिंदा नहीं रह पाते हैं। How are some microbes able to live in habitats with temperature exceeding 100 degree C? Question आपसे कह रहा है कैसे कुछ माइक्रोब्स, कुछ सूक्ष्म जीव क्या कहते हैं, तो एक्सीडिंग 100 डिग्री सेल्सियस, 100 डिग्री सेल्सियस, 100 डिग्री सेल्सियस से ऊपर के टेम्परेचर वाले जो हैबिटेट हैं, आवास हैं, उसमें जीवित रह जाते हैं। सिंपल लैंग्वेज में बोला जाए तो आपसे क्वेश्चन कर रहा है कि सामान्य रूप से जो जीव हैं, अधिकांश जीव 45 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर आते आते उनका डेथ होना, उनकी मृत्यु होनी शुरू हो जाती है। लेकिन कुछ ऐसे माइक्रोब्स या सूक्ष्म जीव हैं जो 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर के ऊपर भी जिंदा रहते हैं। आखिर ऐसा कैसे संभव होता है? तो इसको समझने के लिए भी आपको थोड़ा सा एलेवेंथ का कॉन्सेप्ट याद करना चाहिए। अब देखो, एलेवेंथ में आप बैक्टीरिया जब पढ़े थे तो आपको बताया था एक बैक्टीरिया होते हैं आर्की बैक्टीरिया, याद है? आर्के बैक्टीरिया। आर्की बैक्टीरिया में बैक, एक बैक्टीरिया होता है या बैक्टीरिया का एक ग्रुप होता है जिसको हम लोगों ने कहा था थर्मो एसिडोफिल्स। थर्मो एसिडोफिल्स, ये जो थर्मो एसिडोफिल्स हैं, आपको बताया था कि ये वो बैक्टीरिया हैं या आर्के बैक्टीरिया हैं जो हाई टेम्परेचर पे सर्वाइव करते हैं, हाई टेम्परेचर पे जिंदा रहते हैं। नहीं, ये कहाँ पाए जाते हैं? तो ये हॉट स्प्रिंग्स में जो गर्म झरने हैं वहाँ पाए जाते हैं, या ओशन के अंदर, समुद्र के अंदर जो हॉट वेंट्स होते हैं, जो गर्म जो क्षेत्र होते हैं, वहाँ पाए जाते हैं, जहाँ का टेम्परेचर क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा होता है। ठीक है, तो ये जो बैक्टीरिया हैं ये कैसे सर्वाइव करते हैं? तो इनके अंदर जो एंजाइम्स होते हैं वो हाई टेम्परेचर पर भी डिस्ट्रॉय, डीनेचुरेट या खराब, नष्ट नहीं होते हैं, जिसके कारण से ये बैक्टीरिया सर्वाइव करते हैं। अभी ट्वेल्थ में जब आप बायोटेक्नोलॉजी पढ़ना शुरू करेंगे तो वहाँ पर एक एंजाइम की हम लोग बात करेंगे, टैक पॉलीमरेज। एक एंजाइम का बात हम लोग करेंगे, टैक पॉलीमरेज। ये एंजाइम हाई टेम्परेचर पे काम करता है और क्यों काम करता है? तो ये एक बैक्टीरिया से, ऐसे ही थर्मो एसिडोफिलस बैक्टीरिया से, जिसका नाम है थर्मस एक्वेटिकस, उससे निकाला जाता है। तो अभी हम लोग समझ पाए कि क्यों ये माइक्रोब्स ज़िंदा रहते हैं, क्योंकि इनके इनके जो एंजाइम्स हैं वो क्या होते हैं, हाई टेम्परेचर पे भी खराब नहीं होते हैं। चलिए एक नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि list the attributes that population but not individuals possess. कहता है कि आप एक सूची बनाइए, आप एक लिस्ट बनाइए, आप एक लिस्ट बनाइए। किस बात का लिस्ट बनाइए? ऐसे कैरेक्टर्स का, ऐसे गुणों का, एट्रीब्यूट्स का, जो कि population में तो मिलते हैं लेकिन इंडिविजुअल में, एक जीव में नहीं मिलते हैं। नहीं तो फिर यहाँ पर आपको थोड़ा सा population और इंडिविजुअल में डिफरेंस समझना होगा। इंडिविजुअल का मतलब कोई एक जीव नहीं, और population किसको बोलते हैं? तो एक टाइप के या एक स्पीसीज या प्रजाति के जीव का समूह जो एक डिफिनिट एरिया में, एक निश्चित एरिया में, एक निश्चित समय में उपस्थित होते हैं। ठीक है, तो जो गुण, जो कैरेक्टर या एट्रीब्यूट इंडिविजुअल में होगा, एक जीव में होगा, वहीं उसके समूह में भी पाया जाएगा। ये बिल्कुल सही है। लेकिन यहाँ क्वेश्चन क्या है, इससे थोड़ा अलग है कि भाई वो आपको उन गुणों को, उन कैरेक्टर्स के बारे में चर्चा करनी है जो इंडिविजुअल में नहीं मिलते लेकिन उसी के population में मिलते हैं। तो ये क्वेश्चन जो है कोई बहुत भारी नहीं है, कोई बहुत लेंदी नहीं है। आपको population में ढेर सारे पॉइंट्स बताए गए हैं। जब आप population पढ़ रहे थे तो आपको कई सारा पॉइंट बताया है। सिंपल अगर याद करो तो population डेंसिटी, अब बताओ कहीं की अगर population डेंसिटी निकालनी हो तो एक इंडिविजुअल के नॉलेज से निकल जाएगा नहीं। तो population डेंसिटी जो कैरेक्टर है या गुण है ये तो population का है, लेकिन ये इंडिविजुअल में नहीं मिलेगा। ये बात समझ में आया? जैसे मान लो हमको निकालना हो मोर्टालिटी या नेटालिटी, मोर्टालिटी या नेटालिटी नेटालिटी। अब जरा सोच के देखो तो। तो मोर्टालिटी या नेटालिटी हम किसी इंडिविजुअल को तो नहीं निकालते हैं। जन्म दर, मृत्यु दर किसी एक का तो एक जीव को तो नहीं निकालते हैं, एक व्यक्ति को तो नहीं निकालते हैं। ये किसका निकालते हैं? एक population का निकालते हैं। तो ये भी किसका एट्रीब्यूट हो गया? यह हो गया population का। क्लियर हुआ ये? ऐसे ही मान लो हमको निकालना हो सेक्स रेशियो, हमको निकालना हो सेक्स रेशियो, मेल फीमेल का अनुपात निकालना हो तो मेल फीमेल का अनुपात एक जीव में तो नहीं निकलेगा, लेकिन population का निकलेगा। तो ये भी किसका कैरेक्टर हो गया? ये भी population का कैरेक्टर। ठीक है, अब बाकी के क्वेश्चन जो है, वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, बाकी के क्वेश्चन जो है हम लोग अब नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। Thank you. Request है लेकिन आपसे कि आप जो है आप क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर रहे हैं, रिवाइज नहीं कर रहे हैं, बार बार मैं आपको बता रहा हूं, पढ़िए, मेहनत से ही आपको नॉलेज मिलेगा। बाकी क्या है कि आमने सामने होने पर तो बहुत सारी बातें होती हैं, सब्जेक्ट ज़्यादा आसान रहता है, लेकिन जो सोर्स हैं, जो हमारे पास जो साधन उपलब्ध हैं, उसमें आप मेहनत करते रहिए। बहाना बनाने से कुछ मिलने वाला नहीं है।